हेलो ग्रास कैसे हैं आप अमीदा प्रीजों सरीय स्वांग फिट पार्टर को तो हाद दुबाय के नई ट्रिक साथ तीन हफते का पाकिस्तान क्रिक टीम का जो कैंप है वो खतम हो चुका है और अब पाकिस्तान का अगरा मिशन शुरू होने वाला है वो है सतारा प्रेल से टी पूम्टी मैचेश में यूजिरान के खिलाव तो नए ख्राड़ियों को पूर्पूरा मौकर सुनने में आरहा है कि दिया जाएगा कुछ मैचे गार वर्ल्ड काप का जो कंबिने शना रहा है वो हमने combination बनाना है और वर्ल्ड कप पक्सान के लिए काफी है मैंड़ू इसके बात क्यों कि यह दो तीन सीरी ज्य है वो तीन सीरीज बलकि जो है बन रही है और इसी में पक्सान अपने combination भी बना रहा है तक्रिवां दस मैच्चस मेरे खासे बन रहे हैं 10 तनी बन रहे, 12 मैचिस बन रहे, 3 आरलेंग पी खिलाफ है, में खाल से 4 शायद इंगलिड पी खिलाफ है, 5 जो हमारे इसके साथ पतक एपन, 12 मैचिस बन रहे, तो इनी मैचिस में हमें अपना पूरा कमबिनेशन आगे वर्ल्ड कप कर भाड़ बनाना है, रुश्मानुञान। इसके लवा फिर शाही नबुडी तीम मुहमद अमिर उने वाले हैं। आफ्मो की भी सरी है रावा गैराख हिर्ण ग्लारी छाहने हैं। छाही है तर झाहने खिलाबा यह दिखाल है। वो शायद आपको इस सुकॉार का मैं कहरा हूं पहले जो प्लेंग 11 है उसमें शायद जो नजर ना आए साहिम अजूब माफ़िवाई दाए यह हैं प्लेंग 11 होने वाथ यह प्लेंग 11 होने वाली है पहले मैट में और इसके लावथ अएक और खबर यह वा निकल जा लिए कि शायद जहाए वो शायद क्या कानफाम है कि निजलाइंग के लोग खिला रही है वो इस तरी से बाहर हो गए है और बहुत बड़ा जहाए वो एक चटका माना जा रहा है कि फिन ऐलन और आडम लाइंग आप जानते हो कितने जबदस पर समय और आडम मिलाइंग कितने और बहुत सारे और भी नुजलाइंग के खिलाड़ी है जो आई पिल में वैसे लिए बैठे हैं उनको खिलाया नहीं जहारा लाकर वो आई पिल में बैठे है क्योंको जहां मोटे ताजर पैसे मिल रहे हैं तो इन दोनों की रिप्लेस्मेंट है वो की गई है टॉम बलेंड पाकिस्तान खिलाया उसके बाद जहां उनको बाहर बिठा दिया और पूर आई पिल जहां मुझे लग रहा है को शाद बाहर बैठके जहां वो देखेंगे क्योंको वहां पर मोटा ताज़ा पैसा मिल रहा और पाकिस्तान खिलाव जो सीरीज है वो फिर इस पजासे उन्हो चोड़ दी है तो यह चोड़ी अपडेट की अधर चीर को नमा चनल को सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो तुम इलता है फिर अब लोड़ी बास